आज की अब देग जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं आप आप बिना KYC और बिना किसी वैलिड डॉक्यूमेंट के बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने इस सर्विस को अपने उन कस्टोमर के लिए निकाला है जिनके पास डॉक्यूमेंट की कमी की वज़त से वो बैंक में एकाउंट नहीं खुलवा पाते लेकिन जहां इसे बिना KYC के ओपन कर सकते हैं वहीं SBI ने ऐसे एकाउंट पर कुछ बाउंडेशन भी लगाई है तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि ये बाउंडेशन क्या है ऐसे एकाउंट पर क्या नियम और सीमाए है और इसमें क्या के बेनेफिट्स मिलेंगे तो इस वीडियो के साथ लास तक बने रहें हेलो फ्रेंग्स मेरा नाव है सचिन और आपने लॉगिन किया है CSC Knowledge Base तो चलिए सुरू करते हैं देश के सबसे बड़े बैंक भारते स्टेट बैंक यानि SBI में अब आप नए तरह का स्मॉल जीरो बैलन्स सेविंग काउंट खोल सकते हैं सबसे खास बात इस काते की या है कि या खाता बिना किसी वैद KYC के भी खोला जा सकता है आमतार पर बैंक कोई भी अकाउंट खोलने से पहले KYC प्रोसेस को सक्ती से पालन करते हैं वैसे SBI का स्मॉल एकाउंट वैद भी खोल सकता है जिसके पास कोई वैद KYC डॉक्युमेंट नहीं है लेकिन इसके लिए आवेदन की उम्र 18 से अधिक होनी चाहिए SBI का या स्मॉल एकाउंट खोलने के लिए आपको सेल्फ अटेस्टेड फोटो, साइन या अंगोठे का निसान से लेटेड देटेल बैंक अधिकारी के सामें देना होता है इसके लिए इसमॉल एकाउंट में जीरो बैलन्स रख सकते हैं लेकिन अधिकतम बैलन्स पचांस जार रुपे से अधिक नहीं होना चाहिए SBI इस एकाउंट को बदले बेसिक रुपे ATM या डेबिट कार्ड खाता धारकों को जारी करता है जिस पर आपको कोई एन्वल चार्ज नहीं देना होता इसके साथ ही पैसे के लेंदेन जैसे NEFT, RTGS और अन्य किसी भी मेथट से लेंदेन करना और सरकार की तरफ से जारी चेक पर कोई चार्जस नहीं देना होता अगर आप अपना या एकाउंट बंद कराना चाहते हैं तो उस समय भी आपको कोई चार्जस नहीं देना होगा इन सब के साथ ही कुछ बाते ध्यान देने वाली भी है HBI के इस जीरो बैलेंस खाते में अधिकतम बैलेंस किसी भी हाल में 50,000 रुपे से अधिक नहीं होना चाहिए किसी भी महिले में पैसे निकालने और जमा करने इन दोनों को मिला कर 10,000 रुपे से जाता नहीं होना चाहिए और एक फाइनेंसिल येर में कुल क्रेडिट 1,000,000 रुपे से अधिक नहीं होना चाहिए अगर account balance 50,000 रुपे से अधिक हो गया और साल में account का credit 11 रुपे से अधिक हो गया तो अगला transaction आप तभी कर पाएंगे जब आप KYC document process को पूरा करेंगे और last में most important ये कि आप इस account के तहट महिने में सिर्फ 4 ही transaction कर सकते हैं इसी के साथ आज के इस वीडियो को ये खत्म करते हैं उमीद हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए इसी तरह के और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब पर लें और चैनल पर पब्लेश और वीडियो को भी आप देख सकते हैं खेर अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहन वंदे मात्रम